तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। और ये देख लीजिए इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय भर्ती, इसमें दोस्तों आप लोगों ने फॉर्म डाला था और मैंने इसका ऑनलाइन आवेदन कैसे सबमिट करेंगे ये भी वीडियो डाला हुआ था। और इसमें कहना चाहिए आपको पैसे भी पे करने पड़े थे। तो आप लोगों में से बहुत सारे लोग का ये क्वेश्चन आ रहा है, सर इसमें भर्ती प्रक्रिया क्या होगी, किसको बुलाएंगे, परीक्षा होगा कि क्या होगा, कि कैसे होगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में मैं इसी पर चर्चा करूंगा कि कहना चाहिए ये परीक्षा या अर्थात ये भर्ती जो है कैसे होगी। तो ये भर्ती कैसे होगी दोस्तों, ये नीचे के दो पॉइंट में स्पष्ट है, देख लीजिए यहाँ पर। सहायक वर्ग तीन के पदों हेतु मूल्यांकन स्कोरिंग के पश्चात मेरिट अनुसार दस्तावेज परीक्षण एवं कौशल परीक्षा हेतु सीमित संख्या में कुल संवर्गवार पदों का अधिकतम दस गुना बुलाए जाने का अधिकार विश्वविद्यालय को होगा। दोस्तों यहाँ पर स्पष्ट हो जाता है किसी प्रकार से यहाँ पर रिटर्न एग्जाम ये नहीं होना है, ठीक है। अब ये स्कोर कार्ड के थ्रू होना है, इसमें जो भी भर्ती है देख लीजिए स्कोरिंग के पश्चात, ठीक है। अब स्कोरिंग के पश्चात मेरिट अनुसार जो है दस्तावेज परीक्षण एवं कौशल परीक्षा, कहने का तात्पर्य दोस्तों स्कोरिंग के पश्चात अर्थात दोस्तों स्कोर जो भी बनेगा आपका वो स्कोर क्या बनेगा, आ, कैसे बनता है मैं थोड़ी देर में बताऊंगा आपको। तो स्कोर के अनुसार से मेरिट में कहना चाहिए एक अनुपात दस में अभ्यर्थियों को बुलाए जाने का कहना चाहिए यहाँ पर प्रावधान जो है विश्वविद्यालय के पास सुरक्षित होगा। वो चाहे तो सबको ही बुला सकते हैं और चाहे तो एक अनुपात दस में वो छंटनी कर दे, ठीक है ना, कौशल परीक्षा या और कहना चाहिए दस्तावेज परीक्षण के लिए। अब चलिए समझ लेते हैं कि स्कोरिंग क्या है, ठीक है ना। तो देख लीजिए दोस्तों सहायक ग्रेड थ्री के लिए यहाँ पर है स्कोरिंग ये वाला, देख लीजिए score card for assistant grade three and equivalent post. तो देख लीजिए इसमें क्या होना है, स्कोर आपका कैसे बना है, ठीक है ना। मान लीजिए हमारा एक अभ्यर्थी है, वो जो है टेन प्लस टू अर्थात दोस्तों बारहवीं में वो पाया हुआ है पचास परसेंट, तो उसको प्रति दस परसेंट तीन वेटेज मिलेगा, ठीक है ना। तो उसको कितना मिल जाएगा यहाँ पर, पाँच दिया पंद्रह अंक, ठीक है ना, ये हो गया। उसके बाद वो कॉलेज है, कॉलेज में मान लीजिए उसका साठ परसेंट है, तो प्रति दस परसेंट कितना, दो वेटेज मिलेगा, तो छः दूनी कितना हुआ बारह, क्लियर। तो दोस्तों अब यहाँ पर अनुभव, अगर वो किसी प्रकार से अनुभव है, एक्सपीरियंस है सेंट्रल सेमी गवर्नमेंट आदि चीज़ों में, यहाँ पर देख लीजिए, है ना, तो मान लीजिए उनका अनुभव नहीं है, जनरली अधिकांश का अनुभव नहीं रहता, तो पंद्रह बारह कितना हुआ दोस्तों सत्ताईस, ठीक है ना। ये वो स्कोर कार्ड है, है ना, ये वो स्कोर है जिससे कहना चाहिए आपका क्या बनेगा, मेरिट लिस्ट में आपका स्थान बनेगा, ठीक है ना। और उसके बाद मेरिट लिस्ट में मान लीजिए आपने कहना चाहिए कौशल परीक्षा के लिए आपको क्या कर लिया गया, सेलेक्ट कर लिया गया, तो उसके बाद आप क्या दिलाएंगे, कौशल परीक्षा दिलाएंगे, ठीक है ना। इस कौशल परीक्षा में मान लीजिए आपको मिला पंद्रह अंक, ठीक है। तो सत्ताईस और पंद्रह कितना हुआ, पाँच सात बारह की दो हासिल की एक, दो दो चार, अर्थात टोटल अंक कितना हुआ बयालीस। इसी अंक पर कहना चाहिए आपका क्या होना है, इस पद पर नियुक्ति होना है। दोस्तों मेरे ख्याल से मैंने आपको जो है समझा दिया कि इसमें क्या होना है। इसमें कोई किसी प्रकार से रिटर्न एग्जाम नहीं होना है, लेकिन कौशल परीक्षा होना है। कौशल परीक्षा का अंक जो है बाकी जो स्कोर है कहना चाहिए ये यूजी और टेन प्लस टू में दोनों में ऐड होना है, ठीक है। ये किसका था, सहायक ग्रेड थ्री का। ऐसे दोस्तों अन्य के लिए भी है, जैसे कि उदाहरण के लिए प्रयोगशाला तकनीशियन कल देख लीजिए। प्रयोगशाला तकनीशियन प्रक्षेत्र विस्तार अधिकारी दो पद हेतु मूल्यांकन के पश्चात ये देख लीजिए, स्कोरिंग के पश्चात मेरिट अनुसार दस्तावेज परीक्षण हेतु सीमित संख्या में कुल संवर्गवार पदों का अधिकतम दस गुना बुलाए जाने का अधिकार विश्वविद्यालय के पास होगा। लेकिन दोस्तों इसमें किसी प्रकार से कौशल परीक्षा नहीं होगी, ठीक है ना। कहने का तात्पर्य मेरिट में एक अनुपात दस अभ्यर्थियों को कहना चाहिए दस्तावेज के लिए परीक्षण के लिए सीधा कहना चाहिए बुलाया जाएगा। आपका स्कोर कहना चाहिए उस रेंज में आता है तो आप सीधा डीवी के लिए पहुंच जाएंगे। और डीवी के लिए पहुंचने के बाद अगर मान के चलिए आप मेरिट में जैसे कि पच्चीस पोस्ट हैं, पच्चीस के अंदर आपका रैंक आ रहा है, तो सीधी सी बात कहना चाहिए आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसका स्कोर कार्ड कैसे बनेगा ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर शुरू में शायद इसका दिया हुआ है, देख लीजिए। मान लीजिए हमारा एक जो है विद्यार्थी है, उसका दसवीं में मान लीजिए कहना चाहिए साठ परसेंट है, तो छः तीन नौ अंक उसको कहाँ से मिल जाएगा, यहाँ से मिल जाएगा। ये लीजिए नौ अंक। अब इसमें मान लीजिए कॉलेज में उसका मान लीजिए पचहत्तर परसेंट है ना, तो देख लीजिए दस परसेंट पर कितना में वेटेज मिलेगा, पाँच वेटेज है ना, तो सात पंच पैंतीस, दो सैंतीस, साढ़े सैंतीस बन जाएगा यहाँ पर थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, इसी में सबसे ज़्यादा बनेगा, देख लीजिए है ना, साढ़े सैंतीस बन गया। उसके बाद मान लीजिए पीजी में उसका कहना चाहिए पचास परसेंट है ना, तो दो वेटेज मिलेगा दस परसेंट के लिए, तो कितना हुआ पाँच दूनी दस अंक यहाँ बन गया, ठीक है, तो ये बन गया। उसके बाद एकेडमिक एक्सलेंस देख लीजिए, अगर गोल्ड मेडल वगैरह यहाँ पर मिला हुआ है तो इसके हिसाब से यहाँ पर मार्क्स मिलेगा, मान लीजिए हमारे केस में नहीं मिला हुआ है। उसके बाद देख लीजिए एक्सपीरियंस, अनुभव है, प्रति वर्ष दो साल का अनुभव, दो अंक जो है यहाँ दिया जाएगा, और जैसे चार साल उनका अनुभव है तो चार दूनी आठ अंक मिल जाएगा। हमारे केस में मान लीजिए अनुभव नहीं है। उसके बाद देख लीजिए दोस्तों, अगर आपने एनसीसी है देख लीजिए, एनसीसी बी सर्टिफिकेट में एक अंक है, सी सर्टिफिकेट में दो मार्क्स है। मान लीजिए आपने तीन बार एनसीसी में भाग लिया था और तीन बार आपको सर्टिफिकेट मिला हुआ है, ठीक है ना, तो तीन अंक यहीं से मिल जाएंगे आपको। तो मान लीजिए हमारा जो कैंडिडेट है एनएसएस में भी मिल रहा है, देख लीजिए स्पोर्ट्स कल्चरल में inter universal level one marks पर पार्टिसिपेंट, तो ये सब चीज़ों में आपको कहना चाहिए टोटल तीन अंक से ज़्यादा नहीं मिलेगा, ठीक है। मान लीजिए हमारे जो अभ्यर्थी है उनको तीन अंक मिल गया, ठीक है ना, तो टोटल कितना अंक हो गया, चलिए जोड़ देते हैं हम, नौ अंक प्लस सैंतीस दशमलव पाँच प्लस दस प्लस तीन, ये दोस्तों हो गया उनसठ दशमलव पाँच अंक, फाइव नाइन पॉइंट फाइव। दोस्तों ये वो अंक है, ये वो स्कोर है कहना चाहिए जिससे आपका भर्ती होना है या न होना है ये निर्धारित करेगा, अर्थात मेरिट आपका यही जो अंक है वो बनाएगा। आप अपना खुद जो है स्कोर जो है चेक कर सकते हैं और यही स्कोर जो है आपको जो है वेबसाइट में भी दिखाया जाएगा। देख लीजिए ऊपर इस चीज़ के बारे में आ, बोला गया है। देख लीजिए, योग्य अयोग्य संबंधी दावा आपत्ति सूची अपलोड होने के पंद्रह दिवस के भीतर अभ्यर्थी अपने दावा आपत्ति संबंधी जो है आवेदन भेज सकते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए, किसी अभ्यर्थी को उसे प्राप्त स्कोर के विरुद्ध दावा आपत्ति की भी की जा सकती है। कहना चाहिए जो है अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त अंक स्कोर को विश्वविद्यालय की वेबसाइट में लगाया जाएगा और उसमें अगर आपको लगता है आपका स्कोर जो है गलत है तो आप उसमें जो है चेक कर सकते हैं और दावा आपत्ति जो है लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसमें भर्ती प्रक्रिया में कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, एकदम सिंपल है। ये स्कोर कार्ड के थ्रू जो है आपका होना है, सिंपल बात एकदम। स्कोर कार्ड में अब यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वेटेज किसका मिल रहा है, अंडर ग्रेजुएट अर्थात कॉलेज का मिल रहा है। कॉलेज में अगर अच्छा परसेंट हुआ तो यहाँ पर आपका सिलेक्शन के चांस जो है पूरी तरीक़ा से बढ़ जाते हैं। इसी तरह जैसे सहायक ग्रेड थ्री है, इसमें देख लीजिए सबसे ज़्यादा किसमें वेटेज मिल रहा है, यहाँ पर बारहवीं में। तो बारहवीं मान लीजिए आपका नब्बे परसेंट है तो नौ तीन सत्ताईस क्रेडिट तो यहीं आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगर मान लीजिए आपका जो Typing Test है वो भी अच्छा गया, बीस इसमें पा गया, तो आपका सीधी सी बात यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों आपको इसके लिए केवल Typing Test की तैयारी करना है, ठीक है ना, और कुछ नहीं। अगर कहना चाहिए Typing Test के लिए आप सेलेक्ट हो जाते हैं एक अनुपात दस में, तो फिर मान के चलिए इसमें फिर आपका पूरा जोर लगाना है Typing Test में। मेरे ख्याल से दोस्तों मैंने आपको समझा दिया है कि इसमें भर्ती कैसे होना है और आपने अच्छी तरह से इसको समझ भी लिया होगा। ये दोनों पीडीएफ दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आपके लिए हेल्पफुल होगी, आप देख लीजिएगा।